Hey guys, welcome to my channel. आज मैं explanation देने वाली हूँ एक साइंस फिक्शन Movie Soundwave की। प्लीज़ गाइस वीडियो एंड तक देखना और पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना ताकि आपका सपोर्ट मिलता रहे और मैं ऐसे ही नए नए वीडियोस लाती रहूँ। तो चलिए explanation वीडियो शुरू करते हैं। ये Movie है बेन के बारे में। वो एक रिपेयरिंग की शॉप में काम करता है और उसके मालिक antonio के साथ ही रहता है। बेन ने एक ऐसी मशीन बनाई है जिससे वो पास्ट की बातें सुन सकता है। असल में एक हादसे में उसके पापा की मौत हो गई थी। बेन को लगता है उसके पापा का खून हुआ है। उसके पापा और antonio दोस्त थे। antonio बेन को उसके पापा के बारे में बताना नहीं चाहता था, लेकिन बेन को वो बात जाननी ही थी और वो मशीन बनाता है। मशीन से वो पुरानी बातें सुन सके, पर उसके लिए उसके पास बात जिस टाइम पे हुई थी वो दिन और टाइम होना ज़रूरी था, जो कि बेन के पास उसके पापा की मौत कब हुई थी ये जानकारी नहीं थी। बेन kety को देखने जाता है। वो kety को पसंद करता है। kety किसी आदमी से बात कर रही थी। बेन अपना मशीन ऑन करता है और kety की बातें सुनता है। kety की माँ ने खुदकुशी की थी, शायद उसके पापा के वजह से। इस वजह से kety उसके पापा के साथ नहीं रहती थी। वो ये सब बात उस आदमी से कर रही थी। फिर बेन घर आ जाता है। बेन को macy का मैसेज आता है उसकी हेल्प के लिए। antonio बेन को macy से ना मिलने को कहता है। macy पुलिस ऑफिसर है और उसके पापा और antonio का दोस्त भी है। उसके पापा के साथ हुए हादसे में macy भी शामिल था। macy को बेन के मशीन के बारे में पता था। वो अपने केस सोल्व करने में उसकी हेल्प लेता था और उसके बदले उसे पैसे भी देता था। antonio गरीब था, उसी के लिए बेन macy से मिलता है और उसकी केस सोल्व करने में मदद करता है और वो उससे पैसे भी लेता है। macy बेन को इस मशीन के बारे में सबको बताने को कहता है। वो कहता है वो कुछ लोगों को जानता है जो उसकी मदद कर सकते हैं और इस मशीन से उसे अमीर बना सकते हैं, पर बेन उसे जवाब नहीं देता है और वहाँ से चला जाता है। सुबह antonio को पता चल जाता है कि बेन macy से मिलने गया था। वो उसे कहता है macy जिन लोगों को जानता है वो अच्छे लोग नहीं है, वो बहुत खतरनाक है। वो बेन को macy से दूर रहने को कहता है। बेन kety जहां काम करती है वो शॉप में जाता है और उससे बातें करता है। बेन को macy का फिर से मैसेज आता है केस के बारे में हेल्प के लिए, पर antonio की बात याद करके वो उसका रिप्लाई नहीं करता है। खाना खाते वक्त वो antonio को फिर से उसके पापा के बारे में पूछता है। उसके साथ हादसा कौन से दिन हुआ था वो पूछता है, पर antonio कहता है उसे कुछ याद नहीं है। बेन गुस्सा होकर वहां से चला जाता है और macy को मैसेज करके उसकी हेल्प करने चला जाता है। रास्ते में उसे antonio का कॉल आता है, पर वो कॉल उठाता नहीं है।
macy के पास जाकर उसे पता चलता है कि macy ने उसे हेल्प के लिए नहीं पर एक आदमी john से मिलने के लिए बुलाया था। बेन वहां से जाने लगता है पर macy उसे john के बारे में बताता है कि वो बहुत अच्छा आदमी है, वो सबकी मदद करता है। ना चाहते हुए भी बेन john से मिलता है। john उसे अपने साथ बिजनेस करके इस मशीन को मार्केट में रखकर अमीर बनने का मौका देता है, पर बेन को वो आदमी ठीक नहीं लगता है। बेन उसे मना कर देता है, पर john उसे धमकी देकर कहता है वो ये मशीन कैसे भी करके उसके पास से छीन लेगा। पर बेन वहां से चला जाता है। रास्ते में वो kety को देखता है, वो खुदकुशी करने की कोशिश करती है। उसे रोकने के लिए वो वहां जाता है और उसे रोक लेता है। वो अपना मशीन kety को दिखाता है और बताता है कि इस मशीन से हम लोगों की पुरानी बातें सुन सकते हैं। सारे आवाज़ की तरंग हवा में ही रहती है हमारे आसपास। ये मशीन उस तरंग को पकड़ लेता है और हमें लोगों की बातें सुनाई देती है। kety कहती है पर लोगों की निजी बातें सुनना सही नहीं है, तुम्हें इसका अधिकार भी नहीं है। है ये मशीन उसने अपने पापा के बारे में जानने के लिए बनाया था। फिर वो kety को भी कुछ सुनाता है, वो खुश हो जाती है। बेन वो मशीन kety को रखने के लिए देता है और घर जाने लगता है। रास्ते में फिर से उसे macy का मैसेज आता है उसका केस सॉल्व करने के लिए। बेन उस मशीन के बिना ही वहां जाता है। वहां जाके देखता है तो उसे macy की लाश पड़ी दिखती है, उसका खून हो गया था। ये देखकर बेन घबरा जाता है। फिर दो तीन लोग उसका पीछा करने लगते हैं, वो भी वहां से भागने लगता है। उन लोगों से पीछा छुड़ाने में बेन कामयाब हो जाता है और अपने घर जाता है। वहां वो antonio की लाश देखता है। बेन को यकीन हो जाता है कि इस सब के पीछे john ही है। उसके घर में से भी एक आदमी उसका पीछा करता है। फिर से बेन भागने लगता है। एक जगह छिपकर वो john की सारी बातें सुनता है। john कहता है हमने बच्चे को फंसा दिया है, पुलिस को ऐसा ही लगेगा कि antonio का खून करके वो भाग गया है।
बेन
पूरी तरह से फंस गया था। वो हेल्प के लिए जहां kety काम करती है वहां उससे मिलने जाता है, पर kety वहां नहीं होती है। उस शॉप में एक आदमी देखता है, उसे शक होता है कि वो john का आदमी है। वो वहां से चला जाता है। फिर वो kety के घर जाता है। kety उसकी हेल्प करती है और उसको घर में रहने देती है। बेन खिड़की से देखता है कि john के आदमी यहाँ आ रहे हैं। वो बेड के नीचे छुप जाता है। वो आदमी घर में घुसकर kety को बेन के बारे में पूछता है। kety कहती है वो खिड़की से चला गया है। वो आदमी भी वहां से चला जाता है। अब बेन का यहाँ रहना मुश्किल था। kety भी अब बेन को पसंद करने लगी थी, इसीलिए वो भी बेन के साथ जाती है। दोनों टैक्सी में बैठकर वहां से जाने लगते हैं, पर john का आदमी बाहर ही खड़ा था, वो उसका पीछा करता है। दोनों का पीछा हो रहा है ये जानकर दोनों टैक्सी से उतरकर दौड़ने लगते हैं, पर john के आदमी उनको घेर लेते हैं। kety बेन को कुछ करने को कहती है। बेन मशीन की मदद से Soundwave की फ्रीक्वेंसी बढ़ा देता है। इसकी वजह से सारे लोगों को कान में बहुत दर्द होने लगता है और थोड़ी देर के लिए किसी को कुछ सुनाई नहीं देता है, किसी के मुंह से आवाज़ भी नहीं निकलती है।
सब एकदम से शांत हो जाता है। इसी मौके का फ़ायदा उठाकर केटी और बेन वहाँ से चले जाते हैं। केटी बेन को उसके पापा के घर ले जाती है। केटी अपने पापा से बात भी नहीं करती है और रूम में चली जाती है। फिर बेन अपना फ़ोन देखता है। उसे antonio का वॉइस मैसेज मिलता है। antonio ने उसे माफ़ी मांगी थी और उसके पापा की मौत का दिन और टाइम बताया था। वो मशीन से उसके पापा के साथ क्या हुआ ये सुनने ही वाला था कि उसे john के शब्द याद आ गए, जो john ने बेन को कहे थे। john ने उसे कहा था, जो करना है कर लो। ये बात उसे बार बार याद आ रही थी। आखिर में बेन को रियलाइज़ हुआ कि पुरानी बातें सुनकर वो कुछ नहीं कर सकता था, वो उसे बदल नहीं सकता था। फिर वो मशीन से कुछ नहीं सुनता है। केटी बेन से वो मशीन मांगती है। उसकी माँ ने सुसाइड करने से पहले उसके पापा से क्या बात की थी वो ये जानना चाहती है, पर बेन उसे मशीन नहीं देता है और कहता है, पुरानी बातें जानकर हम उसे बदल नहीं सकते हैं। गुस्सा होकर केटी बेन को वहाँ से जाने के लिए कह देती है। बेन भी वहाँ से चला जाता है। बहुत सोचने पर वो कुछ फैसला करता है और पुलिस के पास जाकर अपने आप को सरेंडर कर देता है। फिर एक वकील आता है और बेन से सब पूछता है। बेन उसे मशीन के बारे में बताता है, पर वो यकीन नहीं करता है और गुस्सा होकर वहाँ से चला जाता है। फिर बेन को पुलिस एक गाड़ी में बैठा देता है। वो गाड़ी में john होता है। john बेन को एक आदमी से मिलवाता है। वो आदमी बेन को अपने साथ काम करने को कहता है और उसे करोड़पति बनने की लालच भी देता है, पर बेन कुछ जवाब नहीं देता है। फिर वो आदमी केटी को मारने की धमकी देता है और कल बेन ने जो किया था कि सब शांत हो गया था, किसी की आवाज़ नहीं निकल रही थी, वो फिर से बेन को ये सब वापस करने को कहता है। बेन फिर से Soundwave की फ्रीक्वेंसी बढ़ाता है, पर वो जानबूझकर वेव्स की फ्रीक्वेंसी बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है और खुद उस मशीन से दूर चला जाता है। मशीन के रेडिएशन के कारण वो आदमी और john को कान में बहुत दर्द होता है और वो दोनों की मौत हो जाती है। बेन बेहोश हो जाता है। हॉस्पिटल में वकील बेन से मिलने आता है और उसे उसका मशीन वापस कर देता है। असल में बेन की सुनने की शक्ति चली गई थी, वो अब कुछ भी सुन नहीं पाएगा, इसीलिए अब वो मशीन भी बेन के कुछ काम की नहीं थी। ये सोचकर ही उसका वकील उसे मशीन वापस कर देता है और वहाँ से चला जाता है। बेन आंखें बंद करके सोने की कोशिश करता है, पर तभी केटी आती है और बेन को उसके नाम से पुकारती है और बेन आंखें खोल देता है। शायद बेन सब कुछ सुन सकता है और ना सुनने का नाटक कर रहा है। इसी सस्पेंस के साथ Movie पूरी होती है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिए और कमेंट करके भी बताइए कि Movie कैसी लगी। ऐसे ही नए नए वीडियोस देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए।